लोकसभा चुनाव में बीजेपी ने प्रचंड जीत हासिल की है, लेकिन अब जो दंगल है वो दिल्ली का दंगल है, क्योंकि अगले छः महीनों में ही वो शुरू होने वाला है, जिसको लेकर अब बीजेपी के अंदर कई मीटिंगों का दौर भी शुरू हो चुका है। हमारे साथ बात करने के लिए हैं दक्षिणी दिल्ली से सांसद, नवनिर्वाचित सांसद हैं रमेश बिधूड़ी। रमेश जी, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई कि आपने चुनाव जीता है। 22 साल का सूखा है, सात सीटों बार बार हम बीजेपी जीत जाती है, लेकिन दिल्ली विधानसभा का जब भी चुनाव आता है तो 22 सालों से आप इस सूखे से निपट रहे हैं। क्या आप लोग क्या क्या ऐसे कारण क्या लगता है आप लोगों को कि क्यों आप जीत नहीं पाते विधानसभा चुनाव और आप अगले की तैयारी क्या है?
नहीं देखो, पिछली बार भी हम जीतते 2013 में भी, लेकिन एक षड्यंत्रकारी व्यक्ति केजरीवाल के रूप में आ गया था और सपने बेच दिए थे। सपने बेचने के बाद लोगों को लगा एक्सपेरिमेंटली बीजेपी निगम में लंबे समय से सत्ता में है, तो लोगों को लगा एक बार इसको भी आजमा के देख लेते हैं। और जब वो चुनाव लड़े तो कहा ये मेरे नवरत्न हैं सड़सठ एमएलए, तो लोगों ने एक्सपेरिमेंटल उनको एक बार 2015 में सत्ता दे दी। 2015 में सत्ता देने के बाद जो जो उन्होंने सपने बेचे थे वो सब सपने सपने ही बनकर रह गए। अनियमित कॉलोनी को पास करना, पानी देना, आज पानी की हाहाकार है दिल्ली में। उन्होंने कहा था कोई भी नेता क्यों कोठी में रहे, क्यों लाल बत्ती यूज़ करे, क्यों वो सिक्योरिटी ले, हाँ जो सब चीज़ें केजरीवाल लेकर चल रही हैं। तो अब वो लोग एक्सपोज हो गए हैं। कांग्रेस भ्रष्टाचार का पर्याय थी, ये केजरीवाल ने भी कहा और थी भी कांग्रेस भ्रष्टाचार।
अनदर जो अनऑथराइज कॉलोनीज है उसको लेकर आपने एक बड़ा दावा कर दिया है कि अगर आप चुनाव जीते तो 90 दिन के अंदर आप क्या कैसे करेंगे,
देखो, हम सरकार से मांग करेंगे केंद्र सरकार की कि केजरीवाल को या तो बर्खास्त करो, और अगर केंद्र कहेगा कि कोई बात नहीं तीन महीने बाद दिल्ली की जनता बर्खास्त कर देगी, तो 90 दिन के अंदर अंदर ये हमारा दावा है दिल्ली के अनऑथराइज कॉलोनियों का सर्वे करवाने के बाद और उनको प्रोसेस नियमित करने का हम प्रारंभ करेंगे निश्चित रूप से, हर कीमत पर चाहे कुछ भी हो जाए।
और नहीं हो पाए तो?
नहीं नहीं, हम देखो 2014 में भी बहुत शोर मचाया है विपक्षी लोगों ने, जब प्रधानमंत्री जी ने कहा कि गरीब आदमी उसको हक दिलवाएंगे, बड़ा मजाक उठा उड़ाया लोगों ने, पंद्रह लाख रुपए, पंद्रह लाख रुपए कविताओं में, कवियों के माध्यम से बड़ी चुटकियां ली जाती थी। लेकिन आज देश की जनता को लगा कि पाँच लाख रुपए सौभाग्य योजना से गरीब के खाते में तुरंत चले जाएं, उज्ज्वला योजना से और आयुष्मान भारत योजना से, सॉरी सौभाग्य के क्या मैं आयुष्मान भारत योजना से पाँच लाख रुपए इलाज के लिए उसके परिवार में चले जाएं, दो लाख रुपए का उसका बारह रुपये में जीवन बीमा हो जाए कि परिवार में, तो पंद्रह लाख रुपए के कहीं ना कहीं सरकार ने लाभ देने का गरीब आदमी को प्रयास किया जो लोगों को असंभव लगता था। तो हमारे लिए कोई असंभव नहीं है, जब हम किसी काम को नियत अगर ठीक है तो नियति साथ देती है।
तो बीजेपी एक बड़ा दावा कर रही है कि अगर विधानसभा चुनाव जीते तो 90 दिनों के अंदर अंदर जो है वो अनधिकृत कॉलोनी जो है उसको नियमित करने की कार्रवाई जो है वो शुरू कर दिया जाएगा।